किसान भाइयों, सोयाबीन की फसल एक ऐसी फसल है जिसको बहुत ज़्यादा पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है और अगर फसल को किसी भी अवस्था में किसी पोषक तत्वों की कमी महसूस होती है तो उसी अवस्था से सोयाबीन की पैदावार घट जाती है। तो सोयाबीन की फसल में पोषक तत्वों की कमी को पूरा करने के लिए बुआई के समय पर एनपीके बारह बत्तीस सोलह का प्रयोग किया जाता है और कुछ किसान भाई डीएपी और एमओपी खाद का प्रयोग भी करते हैं। लेकिन सिर्फ बुआई के समय पर ही खादों का प्रयोग करने से अपना काम पूरा नहीं होता है, क्योंकि बुआई के बाद भी पौधे को अलग अलग स्टेज में अलग अलग प्रकार के पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। तो किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं रामलाल धाकड़ और आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम आपको सोयाबीन की फसल में एक ऐसे खाद के प्रयोग के बारे में बताने वाले हैं जो खाद सोयाबीन की फसल के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक है। और अगर आप सोयाबीन की फसल में उस खाद का प्रयोग करते हो तो सोयाबीन की फसल की दोगुनी ग्रोथ होगी और सोयाबीन की पैदावार में भी अच्छी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। तो उस खाद का क्या नाम है और उस खाद का प्रयोग सोयाबीन की फसल में कौन सी अवस्था में किस प्रकार से और कितनी मात्रा में करना चाहिए, तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिए। और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दीजिए और उसके पास में जो घंटी का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो किसान भाइयों चलिए अब बात करते हैं कि हमें सोयाबीन की फसल में कौन से खाद का प्रयोग करना चाहिए। तो उस खाद का नाम है एनपीके उन्नीस उन्नीस उन्नीस। किसान भाइयों npk 19 19 19 khad सोयाबीन की फसल के लिए बहुत ही अच्छा खाद है, क्योंकि इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश तीनों ही बराबर मात्रा में पाए जाते हैं, जिसमें से नाइट्रोजन पौधे में क्लोरोफिल की प्रक्रिया को तेज करती है, जिसकी वजह से पौधे में हरापन बढ़ता है, पौधे की ग्रोथ तेजी से बढ़ती है और अगर पौधे में पीलापन आ रहा होगा तो वह भी दूर हो जाता है। इसके अलावा फास्फोरस पौधे की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है, पौधे की जल अवशोषण क्षमता को बढ़ाती है और पौधे की जड़ों और तने को मजबूती प्रदान करती है। और पोटास पौधे की ग्रोथ बढ़ाने का काम करता है और पौधे में रोगों से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है। इसलिए सोयाबीन की फसल में npk 19 19 19 khad का प्रयोग करना बेहद ज़्यादा जरूरी है। अब अगर बात करें कि सोयाबीन की फसल में npk 19 19 19 khad का प्रयोग कौन से समय पर करना चाहिए, तो सोयाबीन की बुआई के 15 दिनों से लेकर सोयाबीन में फूल निकलने से पहले आप npk 19 19 19 khad का प्रयोग कर सकते हो, क्योंकि इस समयांतराल में पौधे को नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश तीनों पोषक तत्वों की आवश्यकता होगी। अगर फूल निकलने के बाद आप स्प्रे करते हो तो उससे आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा।
फूल निकलने के बाद आपको अलग प्रकार के एनपीके खाद का प्रयोग करना पड़ेगा, लेकिन फूल निकलने से पहले और बुआई के पंद्रह दिनों के बाद इस समय अंतराल में आप एनपीके उन्नीस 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 का प्रयोग कर लीजिए। अगर बात करें कि प्रयोग किस प्रकार से करना चाहिए तो आपको एनपीके उन्नीस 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 का प्रयोग स्प्रे के माध्यम से करना चाहिए और स्प्रे से ही आपको बेहतर रिजल्ट मिलेगा। अगर बात करें कि इसकी मात्रा कितनी रखना चाहिए तो स्प्रे करते समय आप एक एकड़ में एक किलोग्राम खाद का स्प्रे करें और पानी की मात्रा 150 लीटर रखिए, मतलब कि 15 लीटर पानी वाले स्प्रे पंप में 100 ग्राम एनपीके उन्नीस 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 खाद डालना है। लेकिन स्प्रे करते समय खेत में नमी होना ज़रूरी है, क्योंकि खेत में नमी मौजूद होगी तभी इसका अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और आप एनपीके उन्नीस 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 खाद को कीटनाशक और फफूंदीनाशक के साथ मिक्स करके भी स्प्रे कर सकते हो। और कुछ किसान भाई सोयाबीन में खरपतवार नाशक दवा के साथ भी इसका प्रयोग करते हैं, तो आप खरपतवार नाशक दवा के साथ एनपीके उन्नीस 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 को मिक्स ना करें। लेकिन अगर आपकी फसल में खरपतवार नाशक दवा का छिड़काव करने के बाद एक झटका लग जाता है तो उस झटका को रिकवर करने के लिए आप ज़रूर एनपीके उन्नीस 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 खाद का प्रयोग खरपतवार नाशक दवा के छिड़काव के बाद कर सकते हो। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में हमने सोयाबीन की फसल में एनपीके उन्नीस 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 खाद के प्रयोग के बारे में बात की है। तो आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके अवश्य बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।